क्रिश्णा और जीत का बच्चा है जिन्दा पंडित जी ने क्रिश्णा के सामने किया खुलासा गंगन टीवी के शो नत के अपकमिंग अपिसोड में हमें ये देखने मिलेगा जैसकी जीत और कृष्णा अपने खोय हुए बच्चे के लिए पूजा करवार हुते हैं जहांपर पंडित जी के हाओं में क्रिश्णा दक्षिना देने के लिए आती है तो यहांपर पंडित जी ये कहने लग जाते हैं कि वो इस दक्षिना को कबूल नहीं कर सकते हैं क्यूंकि जिस मकसद से ये पूजा करवाई गई थी वो मकसद ही गलत है यहाँ पर पंडित जी इस बात का खुलासा करते हैं कि उन्होंने जीत और कृष्णा दोनों के हातों के लकीरों को देखा है उसे देखकर उन्होंने इस बात का पता लगाया है कि उनका खोया हुआ बच्चा जीवित है और उनके आसपास ही है और यहाँ पर पंडित जी की बातों को सुनकर जीत और कृष्णा दोनों ही बूरी तरीके से शौक्ड हो जाते हैं क्यूंकि आज तक कृष्णा यहीं मानती आई है कि उसने अपने बच्चे को खो दिया है लेकिन अब पंडित जी के बातों से कृष्णा और जीत के मन में नहीं उम्मीद जाग चुकी है जहां पर वो अब इस बात को तलाशने में बजी होने वाले हैं कि आखिरकार उनका खोया हुआ बच्चा कहां पर है कृष्ण के सामने पंडित जी ने इस बात का खुलासा कर दिया है कि कृष्णा का बच्चा जीवित है और उसके आसपास ही है जहां पर पंडित जी की बातों को सुनकर कृष्णा और जीत काफी जादा खुश नजर आ रहे हैं क्या होने वाला है आगे जानने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ साथी साथ हमारे चनल को सस्क्राइब करना ना भूलें